Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलते रहेंगे। आज के वीडियो में हम intelligence का जो हमारा intelligence को मेज़र करने के टेस्ट चल रहे थे उसमें हम आगे का टेस्ट डिस्कस करेंगे जो कि है बिनेट सिमोन टेस्ट। ये एक इंटेलिजेंसी टेस्ट है या हम बोल सकते हैं इंटेलिजेंसी को मापने का टेस्ट है या फिर intelligence के जो लेवल है ना उसको मेज़र करने के लिए टेस्ट बनाया गया था। ये बिनेट और सिमोन दो लोगों ने मिलके बनाया था, इसलिए इसका नाम बिनेट सिमोन टेस्ट रखा गया था। अब हम ये जानेंगे कि इस टेस्ट में क्या था, क्या इसके पॉइंट्स थे और कैसे ये टेस्ट बना। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मेथड सबसे पहले शुरू किसने किया था? ये मेथड शुरू किया था अल्फ्रेड बिनेट ने, क्योंकि वो इंटेलिजेंसी लेवल को मेज़र करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ये मेथड को डेवलप किया। फ्रेंच गवर्नमेंट ने क्या किया, उन्होंने इस टेस्ट को यूज़ किया था, बनाया था। किस चीज़ के लिए बनाया था? ताकि वो जो मेंटली रिटार्डेड बच्चे होते हैं ना उनको टेस्ट कर सके। ये तो हमें पता है कि अल्फ्रेड बिनेट ने इस टेस्ट को बनाया, बाद में सिमोन जो थे वो इनके साथ जुड़ गए थे इस टेस्ट के अंदर, इसलिए इसे बिनेट सिमोन मेथड कहते हैं। लेकिन जो सबसे पहले फ्रेंच गवर्नमेंट थी या गवर्नमेंट आप इसको बोल दो, जो फ्रेंच गवर्नमेंट थी उन्होंने ये मेथड बनाया था ताकि वो मेंटली रिटार्डेड बच्चों को आइडेंटिफाई कर सकें, वो ये आइडेंटिफाई कर सकें कि कौन कौन से बच्चे मेंटली रिटार्डेड हैं, मतलब दिमागी रूप से थोड़े से अस्वस्थ हैं। बिनेट सिमोन ने ये टेस्ट इकट्ठे बनाया था और ये टेस्ट उन्होंने 1805 में कंप्लीट किया था। इस टेस्ट में 30 आइटम्स थे और ये आइटम्स इनफ थे बच्चों की इंटेलिजेंसी को मेज़र करने के लिए। आफ्टर that 1908 में कुछ ओल्ड आइटम्स को नई आइटम्स के साथ में रिप्लेस किया गया एंड उन सारी आइटम्स को जब कंबाइन किया गया जिनको नई आइटम्स के द्वारा रिप्लेस कर दिया गया था, उसके बाद जब सारी आइटम्स कंबाइन की गई तो 58 नंबर ऑफ आइटम्स बन के आई हमारे पास में, क्योंकि पहले 30 आइटम्स ही थी, उसके बाद में आ गई 58 आइटम्स। आफ्टर that 1911 में जो गोडार्ड थे अमेरिका के, उन्होंने इस टेस्ट को बच्चों पे इस्तेमाल किया। 1916 में टेरमैन ने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर कुछ इस टेस्ट में चेंजेस किए and after doing all these changes, ये सारे चेंजेस करने के बाद में इस टेस्ट को स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट नाम दिया गया।
इम्पॉर्टेंस इस टेस्ट की ये थी कि ये टेस्ट जो था इसके अंदर आईक्यू का सबसे पहले बारी यूज़ किया गया था। जो इंटेलिजेंसी क्वोशेंट है उसको सबसे पहले बार फर्स्ट टाइम इस टेस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया था। वो ये एक इम्पॉर्टेंस थी इस टेस्ट की। इस टेस्ट में दो फॉर्म्स थे, L form and M form. 1937 में कुछ चेंजेस फिर से इस टेस्ट में किए गए और ये चेंजेस टर्मैन एंड मैरिल ने किए थे। और इन चेंजेस के बाद में ये जो टेस्ट था इसको 1937 में बिनेट टेस्ट नाम दिया गया। 1960 में टर्मैन एंड मैरिल ने कुछ चेंजेस वापस से किए एंड उन्होंने स्टेट किया कि ये टेस्ट हम 2 से 22 साल तक की उम्र के लोगों के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हैं। 1986 में फिर और चेंजेस किए गए और ये स्टेट किया गया कि ये चेंजेस करने ज़रूरी हैं और ये भी स्टेट किया गया या बताया गया कि अब हम इस टेस्ट को 2 साल से 33 साल तक के लोगों के लिए लोगों के लिए इस टेस्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 to thirty, thirty three years of people के लिए हम ये टेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर ये बताया गया कि 2 से जो 6 साल तक के बच्चे हैं उनके लिए भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसमें 4 मंथ का डिफरेंस दिया गया और यहाँ पे नॉर्म्स भी अलग तरीके के रेडी किए गए 2 टू 6 इयर्स के बच्चों के लिए। फिर 6 टू 12 इयर्स जो था ग्रुप वो अलग डिवाइड किया गया, इसमें 6 मंथ का डिफरेंस दिया गया और नए नॉर्म्स बनाए गए। 12 टू 18 इयर्स के लिए 1 साल का डिफरेंस दिया गया और फिर से इनके लिए नए नॉर्म्स बनाए गए। उसके बाद में 18 टू 23 इयर्स के लिए 5 इयर्स का डिफरेंस दिया गया और नए नॉर्म्स इनके लिए इनके लिए बनाए गए। एंड उसके बाद 23 टू 33 इयर्स ऑफ पीपल के लिए 10 इयर्स का डिफरेंस दिया गया और उनके लिए भी नए नॉर्म्स बनाए गए। जो सबसे आखिरी चेंज था वो दो हज़ार तीन, टू थाउजेंड थ्री में किया गया था इस टेस्ट के अंदर और इस टेस्ट को बिनेट सिमोन टेस्ट नाम दिया गया। इस टेस्ट में कोग्निटिव फैक्टर्स दिए गए जिसमें fluid reasoning, knowledge, quantitative reasoning, visual, working and memory included थे। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को दबाना भी ना भूलिएगा।